दोस्तों पाकिस्तान से शिहाब भाई के लिए एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। हिंदुस्तान से चलकर पाकिस्तान का बॉर्डर पार करते ही शिहाब भाई का इस्तकबाल किस तरह किया जाएगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों आज शिहाब भाई को अपने घर केरला से पैदल मक्का मदीने का सफर करते हुए आज लगभग सत्तावन दिन हो चुके हैं, यानी शिहाब भाई को पैदल hajj के सफर पर निकले हुए दो महीने होने जा रहे हैं। और अल्लाह ने जो इनको इज्जत और लोगों के अंदर इनके लिए मोहब्बत डाली है उसकी कोई मिसाल नहीं। ये ना ही कोई सेलिब्रिटी और ना ही कोई एक्टर और ना ही राजनीतिक नेता है, मगर शिहाब ने बस अल्लाह की राह में पैदल hajj करने का इरादा किया था। तो अल्लाह ने किस कदर शिहाब भाई को इज्जत अता फरमाई कि ये जहां से भी गुजर रहे हैं वहां पर हजारों की तादाद पर लोग इनके इस्तकबाल करने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं और सड़कों पर खड़े नजर आते हैं। दोस्तों जब शिहाब भाई बॉर्डर पार कर पाकिस्तान पहुंचे तो उनके स्वागत के लिए वहां के लोगों ने पहले से ही तैयारियां कर रखी है। एक बड़ी तादाद में वहां के पॉलिटिकल लीडर और मजहबी रहनुमाई मिलकर इनका इस्तकबाल करेंगे। शिहाब भाई फिर पाकिस्तान से होते हुए ईरान, इराक, फिर कुवैत की सड़कों से गुजरते हुए सऊदी अरबिया तक पहुंचेंगे और इनका सफर लगभग 280 दिन का होगा। और इन 280 दिनों में उन्हें पूरा 8640 किलोमीटर का सफर तय करना होगा, जिसमें से शिहाब भाई लगभग 2000 किलोमीटर का या फिर उससे ज्यादा सफर तय कर चुके हैं। शिहाब भाई एक दिन में लगभग 25 से 30 किलोमीटर का सफर ही तय करते हैं, उसके बाद ये आराम करते हैं। दोस्तों शिहाब भाई से जुड़ी ये अपडेट आपको कैसी लगी कमेंट पर अपनी राय जरूर बताएं। दोस्तों आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला शिहाब भाई के इस सफर को आसान और खूबसूरत बनाए। दोस्तों शिहाब भाई से जुड़ी नई खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।